नमस्कार दोस्तों, कोरोना के दौरान मीडिया की भूमिका को लेकर तमाम तरह के सवाल उठ रहे हैं। सवाल यह भी उठ रहे हैं कि कैसे FakeNews कुछ चैनल या कुछ संस्थान या कुछ पत्रकारों की तरफ से फैलाया गया, किस तरह से प्रयागराज पुलिस ने पत्रकारों की खबरों का खंडन किया ट्विटर पर और कहा कि आप अफवाह फैला रहे हैं, किस तरह से फिरोजाबाद पुलिस ने एक बड़े संस्थान के ट्विटर हैंडल पे जो कुछ लिखा गया था जामात के बारे में, या ये कि वहां जो मुस्लिम्स थे उन्होंने पुलिस पर पथराव किया, बदसलूकी की, उसको कैसे अफवाह बताकर खारिज करते हुए फिरोजाबाद पुलिस ने कहा कि आप इस ट्वीट को डिलीट करिए। और ऐसी बहुत सारी चीजें दिन रात मीडिया में हो रही है। लेकिन इन सब के बीच एक अहम बात है कि जो सवाल जहां पूछना चाहिए, जिनसे पूछना चाहिए, क्या वो पूछा जा रहा है। अब इन सब बातों पर बात करने से पहले जरा अमेरिका ले चलूंगा आपको, और बहुत दिलचस्प है, जरा सुनिएगा गौर से। अमेरिका का सबसे बड़ा न्यूज चैनल है, न्यूज नेटवर्क है सीएनएन। सीएनएन के मशहूर एंकर ने वहां के राष्ट्रपति ट्रंप से कुछ तीखे सवाल पूछे हैं। तीन मिनट का एक वीडियो है जो मेरे ट्विटर और फेसबुक पेज पर है, आप चाहें तो एक बार देख लीजिएगा। अंग्रेजी में है, उसका मैंने एक हमारे मित्र हैं संजय कुमार सिंह, उनसे मैंने हिंदी तर्जुमा करवा के कल रात मंगवाया था। फेसबुक पर भी मैंने अपनी बात कही है। वो सवाल सिर्फ आप देखिए कि वो अमेरिका का एंकर प्रेसिडेंट ट्रंप से सवाल पूछ रहा है। कल्पना करिए कि वही सवाल भारत में कोई एंकर, कोई संपादक जो रात में रोज चीख रहा है कोरोना बम, कोरोना जिहाद, corona Islamic corona, bio corona और भारत के खिलाफ इस्लामिक साजिश, और एक पांच दिन से जो माहौल बना दिया गया, उस माहौल के बाद भी जो सबसे जरूरी सवाल है उस माहौल में दब गया और उस पर कोई बात नहीं हो रही, और मेरे ख्याल से कोई पूछेगा भी नहीं, शायद पूछना भी नहीं चाहेगा, और सरकार तो बिल्कुल नहीं चाहेगी कि ऐसे सवाल पूछे जाएं। लेकिन वो सवाल जरा सुनिए, और सिर्फ परिस्थिति में भौगोलिक चौहद्दी को बदल दीजिए, प्रेसिडेंट ट्रंप की जगह Modi को रख दीजिए और वहां के एंकर की जगह किसी यहां के एंकर को रख दीजिए, सवाल हूबहू वही हैं जो वहां पूछे जा रहे हैं, वही यहां पूछे जाने चाहिए। अब मैं सीधे हिंदी तर्जुमा बताता हूं संजय कुमार सिंह के हवाले से, और उसके बाद मैं बाकी बातें बताऊंगा, गौर से सुनिएगा। ये वहां का एंकर, सीएनएन न्यूज चैनल का एंकर प्रेसिडेंट से पूछ रहा है सीधा कि अगर मुझे मौका मिले तो मैं उस एक व्यक्ति से सीधे बात करना चाहूंगा जिसके बारे में जाना जाता है कि वे कार्यक्रम प्रेसिडेंट ट्रंप देखते हैं, कम से कम उसके क्लिप तो जरूर देखते हैं। राष्ट्रपति जी, अब यहां से सुनिए आप, राष्ट्रपति जी, मैं जानता हूं आप लाखों अमेरिकियों की तरह चाहते हैं कि देश वापस सामान्य स्थिति में चला जाए। ऐसा हो सके इसके लिए अमेरिका के लोगों को जिन सवालों के जिम्मेदार जवाब चाहिए उनमें से एक है, जिन सवालों के जिम्मेदार जवाब चाहिए अमेरिका के लोगों को उनमें से एक है प्लान क्या है, व्हाट इज द प्लान. यह पहला सवाल है एंकर का।
क्या वायरस को अलग थलग करने के लिए अन्य देशों की तरह हर एक अमेरिकी की जांच कराने की कोई विस्तृत योजना है? यह दूसरा सवाल है। ऐसा हो सके इसके लिए पर्याप्त जांच कब होगी? यह तीसरा सवाल है। जांच और उसकी रिपोर्ट के लिए पैसे कौन देगा? यह चौथा सवाल है। कौन बताएगा कि जांच के बाद हम संक्रमित पाए गए हैं या अथवा नहीं, और यह कि उसके बाद क्या करना है? क्या ऐसी कोई योजना है कि नर्सों, चिकित्सकों, पेशेवरों को जिस पर्सनल पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट या PPE की आवश्यकता है वह उन्हें किसी तरह मिल सके? ये यहां भी बहुत बड़ा सवाल है PPE को लेकर और मास्क को लेकर कि कैसे डॉक्टर्स यहां जूझ रहे हैं। उस पर मैं आगे बात करूंगा, अभी पहले ये सवाल सुन लीजिए और कल्पना करिए कि ये सवाल कोई भारतीय चैनल रात में आठ बजे नौ बजे सीधे प्रधानमंत्री मोदी से पूछ रहा हो। सिर्फ कल्पना करिए, कल्पना ही हो सकती है, हकीकत उम्मीद मत करिए, लेकिन कल्पना करिए। हमारे समाज की रक्षा करने और जान बचाने की कोशिश करने वाले हेल्थ वर्कर ऐसा करते हुए सही अर्थों में मर रहे हैं और वे PPE की भीख मांग रहे हैं। PPE की भीख मांग रहे हैं। यह अमेरिका का एंकर प्रेसिडेंट को सीधे बता रहा है। ये स्थिति यहां भी है और कैसे भीख यहां मांगा जा रहा है ये आगे बताऊंगा मैं आपको। उनसे कहने की आवश्यकता नहीं है कि उनके गवर्नर या अस्पताल निदेशक हमारी या अन्य किसी की जान बचाने के लिए आपूर्ति हासिल की कोशिश करके कोई गलती कर रहे हैं। उन्हें यह बताने की जरूरत है कि उनकी जरूरत के अनुसार सप्लाई हासिल करने के लिए एक योजना है। ये कह रहे हैं कि आप बताइए कि आपकी क्या योजना है। इस समय चीजों की सप्लाई हासिल करने की कोशिश में गवर्नर और मेयर सही अर्थों में एक दूसरे के खिलाफ और सरकार के खिलाफ बोली लगा रहे हैं। इससे कीमतें बढ़ रही है और भ्रम फैल रहा है और बोली लगाने में अनावश्यक प्रतिस्पर्धा चल रही है। यह भी कहा जा रहा है कि इससे कीमतें बढ़ रही है, कंपटीशन हो रहा है, अनावश्यक प्रतिस्पर्धा हो रही है और यह यहां भी हो रहा है। जो आदमी बता रहा है कि आटा, दाल, चावल हर चीज की कीमत दुगनी हो गई, मैगी की कीमत दुगनी हो गई, आप उससे ज्यादा बेहतर जानते होंगे क्योंकि आप सब लोग अपने अपने घरों में सामान मंगा रहे होंगे। लेकिन सबसे निचला तबका इससे सबसे अधिक प्रभावित है, यही सवाल है। और बहुत अहम सवाल उसके बाद है कि क्या इसे रोकने की कोई योजना है। और इसके बाद एक और जरूरी सवाल, वेंटिलेटर के मामले में क्या स्थिति है? भारत में भी वेंटिलेटर और PPE और मेडिकल इक्विपमेंट को लेकर लगातार सवाल हो रहे हैं। यहां भी पूछा जा रहा है, डायरेक्ट प्रेसिडेंट से न्यूज चैनल का एंकर सीधा सवाल पूछ रहा है, वेंटिलेटर के मामले में क्या स्थिति है मिस्टर प्रेसिडेंट? न्यूयॉर्क के मेयर ने कहा कि उनका स्टॉक आज खत्म हो, हो जाएगा। गवर्नर एडवर्ड ने भी कहा कि उनके शहर का गुरुवार को खत्म हो जाएगा। क्या वेंटिलेटर का निर्माण तेज करने की कोई योजना है? यह भी सवाल है। अभी से यह स्पष्ट नहीं है कि आपने रक्षा उत्पाद व कानून का पूरा उपयोग किया है या नहीं, या कर चुके हैं, या अमेरिकी सरकार द्वारा किसी कंपनी पर वेंटिलेटर बनाने का दबाव डाला जा रहा है, क्वेश्चन है। और यह कब तक बनाए जाएंगे, सवाल है।
अस्पतालों को ये कब मिलेंगे? सवाल है। सिर्फ सवाल सुनते जाइए, कितने सही सटीक सवाल हैं, और आप ही सोचकर बताइएगा। आप में से अगर कोई Modi समर्थक भी हो, कोई अंध समर्थक भी हो, ये सवाल अगर यहां पूछा जाए तो इसमें गलत क्या है? इसमें कहां देश के हित की बात नहीं है? तो देश के हित की बात है, देश को जानना चाहिए और सवाल पूछना चाहिए, तभी सरकारों पर दबाव बनता है। सीडीसी अब कह रहा है कि हम जब भी घर से निकलें तो एक सामान्य मास्क लगाकर निकलें, उसकी स्थिति क्या है? मास्क की स्थिति क्या है? यहां हम सब जानते हैं कि मास्क की क्या स्थिति है। दस रुपए का मास्क सौ रुपए में बिच रहा, बिक रहा है, उसमें बहुत फर्जी है, बहुत सारे मास्क लगाने या न लगाने का कोई फर्क नहीं है, लेकिन वो बिक रहा है। क्या कोई इसका निर्माण कर रहा है? हमें कैसे मिल सकता है? क्या कोई योजना है? ये सारे सवाल एंकर पूछ रहा है। राष्ट्रपति जी, आखिरी, राष्ट्रपति जी कृपया अमेरिका के लोगों को इन सवालों के जवाब चाहिए। अब जरा सुनिए, वो कह रहा है, जैसे यहां एंकर कहा करते थे ना, नेशन वांट्स टू नो, लेकिन वो नेशन वांट्स टू नो 2014 के पहले तक था, उसके बाद क्या है आप जानते हैं। तो राष्ट्रपति जी, इन सवालों का जवाब अमेरिका के लोगों को चाहिए। फेसबुक पर आपकी लोकप्रियता में उनकी दिलचस्पी कम है। यह भी कह रहे हैं कि आप कितने पॉपुलर हैं फेसबुक पर, इसमें उनकी दिलचस्पी कम है अमेरिका के लोगों की। हजारों अमेरिकी शोक में हैं, बेहद डरे हुए हैं, बड़े पैमाने पर अमेरिका में लोगों की मौत हुई है। सवाल पूछने के लिए गवर्नर, मेयर और पत्रकारों पर हमला करने से आपके प्रशंसक खुश हो सकते हैं, पर इससे किसी की जान नहीं बचाई जाने वाली। कितनी अहम बात है कि किसी पर सवाल पूछने वाले पर हमला करके आपके चाहने वाले, आपके मुरीद, आपके समर्थक, आपके भक्त खुश हो सकते हैं, लेकिन इससे किसी की जान नहीं बचने वाली है। तो अगर आप भी अंध समर्थक हैं तो आप सोचिए, आप सवाल पूछने वाले पर हमला करेंगे तो उससे किसी की जान नहीं बचेगी। ये अमेरिका का एंकर वहां के प्रेसिडेंट से सवाल पूछ रहा है। अमेरिका के लोगों को इस समय कोई ऐसा व्यक्ति चाहिए जो यह बता सके कि अमेरिका को मुश्किल से निकालने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है। यह वह मौका है जब नेतृत्व की आवश्यकता है, ईमानदार सूचनाओं की जरूरत है, इसके लिए हमदर्दी चाहिए और एक योजना की जरूरत है। क्या आपके पास है? तो अमेरिका का ये जो एंकर है सीएनएन का, वो पूछ रहा है कि क्या आपके पास है, क्या आपके पास योजनाएं हैं और अमेरिका के लोगों को ईमानदार सूचनाएं चाहिए, क्या आप ईमानदार सूचनाएं दे रहे हैं? ये कितने अहम सवाल हैं। मेरे ख्याल से कई मिनट में मैंने अपनी बात कही। अब जरा सोचिए कि भारत के संदर्भ में ये सारे सवाल क्यों नहीं पूछे जाने चाहिए भारत में, इसमें क्या गलत है? और सिर्फ इन सारे सवालों को शिफ्ट करके भारत ले आइए, सीएनएन की जगह कोई और न्यूज चैनल का ऊपर लोगो लगा दीजिए और प्रेसिडेंट ट्रंप की जगह प्रधानमंत्री Modi की तस्वीर लगा दीजिए, तो आपको लगेगा सारे जरूरी सवाल हूबहू यही स्थितियां हैं।
लेकिन यहां कोई पूछ नहीं रहा है। और यहां बताया क्या जा रहा है, पहले मैं डॉक्टरों की आ, आ, मुश्किलें बताऊं कि यहां भी कहा गया कि वेंटिलेटर की कमी है, वेंटिलेटर के लिए भीख मांग रहे हैं, PPE के लिए भीख मांग रहे हैं, यह अमेरिका का एंकर वहां बता रहा है और यहां भी भीख मांगी जा रही है। फर्क यह है कि वहां सवाल पूछा जा रहा है, यहां सवाल नहीं पूछा जा रहा है। यह हम जानते हैं कि एक साथ अलादीन का चिराग नहीं है कि सारी मुश्किलें 130-35 करोड़ की आबादी वाले देश में सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। जब अमेरिका नहीं कर पा रहा, जिसकी 30 करोड़ आबादी है, उसे चार गुनी से ज्यादा आबादी हमारी है, हमसे कई गुना ज्यादा बेहतर वहां उनकी जीडीपी है, ग्रोथ है, पैसे हैं, सब कुछ है। जब वो जूझ रहा है तो हमारी मुश्किल उससे कई गुना ज्यादा है। लेकिन मैं तो सिर्फ सवाल पूछने की बात कर रहा हूं, सिर्फ मीडिया की भूमिका की बात कर रहा हूं। अब यहां जो डॉक्टरों की स्थिति है कि कल एक जो सफदरजंग मेडिकल एसोसिएशन का एक पन्ना वायरल हुआ, एक मांग पत्र कहें, दान पत्र कह सकते हैं, जिसकी हेडिंग थी to whom it may concern. To whom it may concern. हम सब लोग कॉलेज स्कूल में जब कोई सर्टिफिकेट बनवाते थे कहीं देने के लिए, कैरेक्टर सर्टिफिकेट या किसी भी तरह का सर्टिफिकेट, या कहीं आप किसी नौकरी को छोड़ते हैं, बदलते हैं, तो to whom it may concern मतलब जिसको, जिसके पास आप दे रहे हैं वो उसको उसी तरह से उसको समझे, किसी को एड्रेस नहीं है। To whom it may concern करके सफदरजंग Hospital ने एक डिमांड नोट कहें या दान के लिए जारी किया, जिसमें लिखा है कि PPE किट उनको पांच हजार चाहिए, पचास हजार चाहिए, माफ करें, पचास हजार PPE किट चाहिए, एन थर्टी फाइव मास्क पांच हजार चाहिए, ट्रिपल लेयर मास्क तीन हजार चाहिए, तीन हजार या तीस हजार है, सैनिटाइजर की दस हजार बोतलें चाहिए, क्योंकि वहां पांच सौ फैकल्टी मेंबर हैं, सत्रह सौ रेजिडेंट डॉक्टर हैं और दो हजार नर्सिंग स्टाफ। और इसके लिए दान की अपील की है कि आप सब लोग दान करिए, लोगों से कहा है। आप सोचिए Hospital की क्या स्थिति है। अब बिहार के लिए खबर आई थी, हालांकि वहां आपस में ही उसको लेकर आरोप प्रत्यारोप स्वास्थ्य मंत्री कुछ और कह रहे हैं। नीतीश कुमार की तरफ से एक खबर आई थी जब पांच दिन पहले सीएम के साथ पीएम सारे मुख्यमंत्रियों के साथ कॉन्फ्रेंसिंग में थे, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में, तो उसमें नीतीश कुमार ने कहा था कि उन्हें पांच लाख PPE किट चाहिए, जबकि चार हजार सिर्फ मिला, सौ वेंटिलेटर चाहिए, नहीं मिला। ऐसी बहुत सारी चीजें हर राज्य से आ रही है। केंद्र की स्थिति हम जान रहे हैं, हालांकि लाखों की तादाद में PPE किट और मास्क आने की संभावना है अगले पांच सात दिन में अलग अलग मुल्कों से, चीन से भी और भी जगह। लेकिन मैं सिर्फ ये बात कर रहा हूं कि डॉक्टर की मुश्किल, डॉक्टर की मुसीबत कि मुंबई जैसे शहर में सत्ताईस अट्ठाईस नर्सिंग स्टाफ और तीन डॉक्टर एक ही अस्पताल में संक्रमित हो गए। कल जो आंकड़ा था दिल्ली का, उसमें बारह स्वास्थ्यकर्मी यहां संक्रमित हैं। डॉक्टर अपनी जान जोखिम में डालकर दिन रात उन मरीजों के साथ काम कर रहा है, बिना फैसिलिटी के, बिना प्रॉपर इक्विपमेंट के, बिना प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट के। वो डॉक्टर घर से सुबह निकलता है, डरता हुआ ऑफिस जाता है, सॉरी Hospital जाता है और लौटता होगा। हालांकि एक अच्छी पहल दिखी कि दिल्ली में डॉक्टर्स के लिए अरविंद केजरीवाल की सरकार ने इंतजाम किया है फाइव स्टार होटल में, लेकिन उससे अलग लेकिन हम क्या कर रहे हैं? और अगर कर रहे हैं, मैं मानता हूं कि बहुत सारे इंतजामात हो रहे होंगे, तो हमारा काम सूचना देना है, पत्रकार का काम सवाल पूछना है। क्या हम ये सवाल पूछ रहे हैं? अभी मैंने जानने की कोशिश की तो मुझे बताया गया, एक पत्रकार साथी बता रहे थे कि यहां सूचना देने का तरीका यह है कि रोज चार बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है पीआईबी में, जो भारत सरकार का अधिकृत सूचना केंद्र है, और वहां एमएचए, हेल्थ डिपार्टमेंट, गृह मंत्रालय और आईसीएमआर के तीन अधिकारी होते हैं। पंद्रह मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या होती है? मीडिया को एड्रेस करते हैं, तीन सवाल लेते हैं सेलेक्टेड, तीन ही आदमी से, और वो भी कल आपने पूछ लिया तो आज आपको मौका नहीं मिलेगा। तीन सवाल का जवाब लेकर देकर और बात खत्म कर देते हैं। और उसमें रोज स्वास्थ्य मंत्रालय का अधिकारी ये जरूर बताता है कि तबलीगी जमात के कितने लोगों की वजह से ये संक्रमण कहां कहां फैल रहा है, ये जरूर बताता है। एक अहम सूचना है उनकी तरफ से रोज, बाकी कोई जानकारी नहीं। क्या आपने बीते दस दिन में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री को, हर्षवर्धन को प्रेस कॉन्फ्रेंस करते देखा? क्या आपने बीते एक महीने में केंद्रीय गृह मंत्री को कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करते देखा? प्रधानमंत्री ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस किया? प्रधानमंत्री तीन बार मीडिया के सामने आए, राष्ट्र को संबोधित किया, जनता कर्फ्यू से लेकर थाली बजाओ से लेकर दिए जलाओ तक। चलिए, जिनको जलाना था जलाया, अच्छी बात है, करोड़ों लोगों ने जलाया, दिवाली जैसा माहौल बनाया। उसका नतीजा ये हुआ कि कोई बीजेपी की महिला नेता रिवॉल्वर से कोरोना को मार रही थी UP में, और हैदराबाद में बीजेपी का एक MLA Raja Singh go go corona go, go corona go और चाइनीज वायरस गो बैक के नारे लगाकर मशाल जुलूस निकाल रहा था। कई शहरों में और तमाशे हुए। हमने उस दौरान देखा ही था जब ताली और थाली के दिनों में कि कैसे UP में पीलीभीत में डीएमएसपी ही चाटुकारों को की फौज लेकर ढोल नगाड़े के साथ सड़क पर निकल पड़े थे। तो जब ये सारी चीजें तो हो रही हैं, क्योंकि पीएम भावनात्मक स्तर पर कोई अपील करते हैं और उसके बाद लोग जुट जाते हैं उसको पूरा करने में और उस, उसको, उस पर अमल करने में। उन्होंने कहा दिए जलाओ, तो लोगों ने देश ने दिवाली मना ली, इतने पटाखे चले, इतने पटाखे चले कि उसका पता नहीं है वो मायने था, वो मायने पूरा हुआ कि नहीं। और उसके अलावा सैकड़ों वीडियो आप, वायरल वीडियो आप फेसबुक ट्विटर पर देख रहे होंगे। तमाशे की पराकाष्ठा है, नौटंकी जितनी हो सकती थी सब लोगों ने कर ली। लेकिन सवाल उठता है, जो जरूरी सवाल है वो कहां पूछे जा रहे हैं, क्यों नहीं? ठीक है, मीडिया दो दिन दिया जलाने के मुहिम में तीन दिन शामिल हो गया, तीन दिन ताली बजाने की मुहिम में शामिल हो गया, उसके बाद, उसके बाद बाकी समय सिर्फ जमात, बाकी समय सिर्फ जमात के नाम पर मुसलमानों पर कैसे आप गाज गिराएं, मुसलमानों के गले में घंटी, कोरोना की घंटी बांध दें कि ये देश में जो फैल रहा है उसके लिए मुस्लिम जिम्मेदार है, एक कौम जिम्मेदार है, एक समुदाय जिम्मेदार है, और उस बहाने आप उसको कभी कोरोना जिहाद का नाम दें, कभी इस्लामिक जिहाद का नाम दें।
ये हो रहा है। जहां सवाल पूछना चाहिए वहां आप सवाल नहीं पूछ रहे हैं। आप नहीं पूछ रहे हैं कि फरवरी में, अगर राहुल गांधी ने तो फरवरी में ही ट्वीट कर दिया था, जनवरी से खतरे के संकेत आने लगे थे, तो आपने एक महीने क्या किया? आज जो इतना प्रोक्योरमेंट कर रहे हैं, आज इतना सब चीज इंपोर्ट करने की बात हो रही है, PPE से लेकर मास्क, मास्क तक, पहले क्यों नहीं कुछ तैयारी हुई? उन तैयारियों पर सवाल और आगे आने वाले दिनों पर सवाल, ये सवाल गायब है। सवाल क्या है? सिर्फ जमात, तबलीगी जमात, उसकी, उसके, उसके, उसकी वजह से देश में कोरोना का फैलना और बस। अब बाकी समय जो प्रधानमंत्री अपील करते हैं, उन अपील को कैसे आप राष्ट्रीय अपील में बदलकर और शामिल हो जाए सब लोग उस काफिले में, शंख मुनादी वाले वाली उस मंडली में। ठीक है, मैं उसकी आलोचना नहीं कर रहा हूं, मैं ये मानता हूं कि कुछ सकारात्मक चीजें भी जरूरी है, मैं मान लिया। मैंने भी अपनी, अपने घर में ताली तो बजाई थी, चलो ठीक है, एक सकारात्मक माहौल है, प्रधानमंत्री ने कहा इतने अवसाद के माहौल में सकारात्मकता थोड़ी आनी चाहिए, लेकिन सवाल कहां गायब है? आप सवाल तो पूछो। आज अगर राहुल गांधी होता तो आ, या राहुल गांधी की कोई गलती मिल जाए तो सारा चैनल, सारा मीडिया चढ़ाई कर देगा राहुल गांधी पर। और यहां इतनी, इतने सवाल हैं सरकार से पूछने के लिए, वो सवाल पूछे नहीं जा रहे हैं। जो जीओएम है, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर, जिसके अध्यक्ष राजनाथ सिंह हैं, उन्होंने कोई मीडिया को एड्रेस नहीं किया इस मामले में, कोरोना के मामले में। हां, एक बात है कि केजरीवाल की तारीफ करनी पड़ेगी कि दिल्ली में बीते सात आठ दिनों से या दस दिनों से रोज पांच बजे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, लेकिन और कुछ मुख्यमंत्री या उनके कार्यालय के लोग करते हैं। उत्तर प्रदेश की भी तारीफ, तारीफ करनी होगी कि वहां रोज अवनीश अवस्थी जो हैं उनके ऑफिस से रोज सूचना तो कम से कम आती है हर रोज। लेकिन यहां जिस ढंग से सरकार के केंद्रीय मंत्री को हर रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहिए, स्वास्थ्य मंत्री हर रोज आए, और कम से कम जब प्रधानमंत्री तीन बार आ चुक-, आ चुके, उसी तीन बार कुछ योजनाओं पर तो बात करते, कुछ प्लान पर तो बात करते, कुछ फ्यूचर प्लानिंग तो बताते, कुछ और ऐसी चीजें बताते जिससे पता चलता ये जो चालीस करोड़ गरीब लोग हैं, एक करोड़, अ, अ, जो, अ, कंस्ट्रक्शन, अ, के मजदूर हैं, उनकी जिंदगी पर क्या फर्क पड़ने वाला है, उनके लिए आपकी क्या प्लानिंग है, आगे एक साल क्या होगा, छह महीने क्या होगा, उस पर कोई बात नहीं। तो मुझे लगता है मेरे भीतर यही सवाल है और मुझसे ज्यादा आपके भीतर सवाल होगा कि मीडिया अपनी भूमिका जो मीडिया को निभानी चाहिए वो नहीं निभा रहा है। अमेरिका का मीडिया जिस तरह से काम कर रहा है उसका हम दसवां हिस्सा भी कर लें तो मेरे ख्याल से बहुत बड़ी भूमिका निभाएंगे। लेकिन अच्छी चीज़ यह है कि चूंकि अब डिजिटल और, अ, ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब का ज़माना है, इसलिए सच्चाई छिप नहीं सकती बनावट के वसूलों से, सच्चाई सामने आती है। और अगर कुछ चीज़ छिपेगी तो भी आएगी। अगर अफवाह फैलाई गई मीडिया के एक ग्रुप के द्वारा, अ, प्रयागराज को लेकर या फिरोजाबाद को लेकर या सहारनपुर को लेकर या किसी और शहर में, अ, को लेकर, और ये सारी अफवाहें किसी एक समुदाय को, मुसलमानों को, जमात को बदनाम करने के लिए, एकदम एजेंडा यहां बहुत ही क्लियर है।
उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। जहां वो मिलता है वो बदनाम करने के लिए तुरंत जो भी कोशिश हो सकती है पूरा ग्रुप शामिल होता है, लेकिन उन सब का काउंटर पुलिस ने किया है। तो मेरा आप सबसे निवेदन है कि सतर्क रहें, सजग रहें। जो Lockdown है मैं इसको सही मानता हूं, इसका अक्षरशः सौ फीसदी पालन करें। कहीं अपनी तरफ से ऐसी कोई चूक न छोड़ें जिससे कोरोना की किसी कड़ी को जोड़ने में आपकी भूमिका हो जाए। और फिर कुछ और मुद्दों पर आपसे फिर मिलूंगा। और जैसा कि YouTube के अंत में बहुत सारे लोग कहते हैं कि आपको भी कहना चाहिए कि अगर आपको मेरी बात सही लगती है या सुनना चाहते हैं तो आप हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक नोट-, नोटिफिकेशन पहुंचे और मैं अपनी बात आपको कह चुकूं, कह सकूं। नमस्कार, शुक्रिया।